ओम शान्ती आज 12 ओक्टोबर 2021 है आज हम लेंगे याद की शक्ति कहते हैं याद से याद मिलता है जब हम दिल से बाबा को याद करते हैं तो बाबा तक हमारी याद पहुंच जाती है लेकिन उस याद को शक्ति शाली बनाने के लिए मुझे अपने मन में सिर्फ एक बाबा को ही समाना होगा एक व्रता एक बल एक भरोसा यही याद की शक्ति का आधार है सुनते हैं आज का स्लोगन वानप्रस श्थिती में जाना है तो दृष्टी वृत्ती में भी पवित्रता को अंडरलाइन करो वानप्रस श्थिती अर्थात वानी से परे किस श्थिती? आवाज से परे निराकारी निरसंकल्प स्थिती एक आवाज होता है मुख द्वारा आवाज और दूसरा आवाज होता है संकल्पों का आवाज दोनों ही आवाजों से परे जाने को ही वानप्रस्थिती कहा जाता है हमारी ये जो स्थूर दृष्टी है ये वीडियो कैमरा के समान है जो कुछ भी ये देखती है वो जाने अन जाने में हर चीज सबकॉंशिस माइंड के अंदर रेकॉर्ड करती जाती है और जब कभी मन शान्त अवस्था में होता है तो जो कुछ भी रेकॉर्ड किया हुआ है वो मन के परदे पर धीरे धीरे दिखाने लगती है यही बहुत ही सुक्षम और बहुत ही धीमी आवाज है संकल्पों का और यही आवास जो दृष्टी द्वारा रेकॉर्ड किया मन के अंदर यही आवास हमारे वृत्ती को भी प्रभावित कर लेते हैं इसी कारण से हम वानप्रस्थिती अर्थात वानी से परे जा नहीं पाते हैं जब मेरे मन के अंदर मेरी वृत्ती में सबके प्रती आत्मिक भाव और भावना हैं तो ये वृत्ती हमारी स्थाई हो जाती है, पवित्रता की स्थाई आ जाती है और इस वृत्ती से जब हम हर एक आत्मा को आत्मिक द्रिष्टी से देखने लगते हैं, तो कोई भी रिकॉर्ट नहीं होता। सिर्फ आत्मा, लाइट और परमात्मा की संतान हैं, यही स्मृती रहती है, और यही द्रिष्टी और वृती रहने के कारण से हमारा मन सदा थिती ही आवास के परेकिस थिती में जाने का आधार है इसलिए कहा कि मुझे अपने वानप्रस थिती में जाना है तो अपने दृष्टी और वृत्ती को बार-बार पविच्टा को अंडरलाइन करके पक्का करना होगा अंडरलाइन करना माना बार-बार अटेंशन देखकर के पविच्टा को प्रेक्टिकल धारना में लाए कि सब आत्मा भाई-भाई हैं सब अपने हैं सब आत्मा हैं ओम शान्ति